नमस्कार दोस्तों, मैं ravindershokeen आप सबका स्वागत करता हूं। हमारे बहुत सारे दोस्तों की फरमाइश थी कि मैं उन्हें CHOCOLATE WINE बना के दिखाऊं। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे चॉकलेट की वाइन। इसके लिए दोस्तों मैंने लिए हैं कुछ चॉकलेट। आप इस तरीके के चॉकलेट ले लीजिए, बिना नट्स के। बिना नट्स के हमें चॉकलेट लेने हैं। ये पांच से छह चॉकलेट काफी है पांच लीटर वाइन के लिए। या आप कोको पाउडर ले लीजिए। ये कैडबरीज का कोको पाउडर मैंने यहाँ पे लिया है, ये 99% प्योर है, 100% मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चॉकलेट का या दोनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज्यादा हमें चॉकलेट की जरूरत नहीं है और ना ही हमें ज्यादा कोको पाउडर की भी जरूरत पड़ने वाली। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं वाइन बनाना। CHOCOLATE WINE बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तकरीबन साढ़े तीन लीटर पानी लिया है। ये अंदाजे से मैंने लिया है। इसे मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है पानी को। अब इसके अंदर कुछ फ्लेवर के लिए ऐड कर रहा हूं मैं ये चार लौंग, छह हरी इलायची ली है और एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया है। इसको मैंने पानी के अंदर ऐड कर दिया है। और ये मैंने ली है तीन चॉकलेट, इसे भी पानी के अंदर मैं ऐड कर दूंगा। और हाँ, इसे मैं मिक्स करता रहूंगा। बर्तन में चॉकलेट डालने के बाद इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो चॉकलेट बर्तन की तली में चिपक जाएगी और जल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे मैंने जो चॉकलेट ली है ये तकरीबन चालीस रुपए वाली है, बड़ी चॉकलेट नहीं है। और इस जैसे कि मैंने बताया था इसके अंदर कोई भी नट्स नहीं है, प्लेन चॉकलेट है। आप प्लेन चॉकलेट ही लीजिए। अगर आप चार चॉकलेट लेते हो तो आपको कोको पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। चार से पाँच ये छोटे वाले चॉकलेट काफ़ी रहेंगे। अगर आप चॉकलेट इस्तेमाल नहीं कर रहे तो चार चम्मच कोको पाउडर काफ़ी रहेगा। चॉकलेट पानी के अंदर अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रहा हूँ दो चम्मच कोको पाउडर। कोको पाउडर इसलिए ऐड कर रहा हूँ दोस्तों, फिर से बता देता हूँ, मैंने तीन चॉकलेट ली थी तो दो चम्मच मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ। अगर मैं चॉकलेट यूज़ नहीं करता तो चार से पाँच चम्मच कोको पाउडर का इस्तेमाल करता या फिर पाँच चॉकलेट का इस्तेमाल करता। ये मैं आपको बता रहा हूँ पाँच लीटर के लिए। दो टीस्पून कोको पाउडर भी मैंने ऐड कर दिया है। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मिक्स होने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करूंगा गेहूं। आप चाहे तो उसे अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन हाँ डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वाइन हमारी थोड़ी सी थिक रहेगी, पतली पतली सी वाइन नहीं बनेगी, उसका थोड़ा फ्लेवर भी अच्छा हो जाता है। तो मेरी मानिए कि गेहूं भी इसके अंदर ऐड कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने गेहूं ऐड कर दिया है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगा और उसके बाद हमें गैस को बंद कर देना है। और दोस्तों ध्यान रखना है तीस से चालीस ग्राम ही गेहूं हमें पाँच लीटर के अंदर इस्तेमाल करना है, ज़्यादा हमें डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। गेहूं को भी मैंने ऐड करके मिक्स कर दिया है। दोस्तों वाइन बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, आसान ही है। बस दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है जो मैं वीडियो में बताता रहता हूं। हाँ दोस्तों, एक बात मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, जो वाइन हम बना रहे हैं ये अल्कोहलिक है, यानी कि इसके अंदर नशा होता है। और मैं किसी को राय नहीं देता कि वो अल्कोहल कंज्यूम करे, लेकिन जो कंज्यूम करते हैं उनको भी मैं बता देना चाहता हूँ ये बहुत ही सस्ता और स्वास्थ्यवर्धक ऑप्शन है। आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं और पी सकते हैं। ये इतनी ही सेफ है जितनी हम मार्केट से खरीद के पीते हैं, ये बिल्कुल उतना ही सेफ है। मुझे कई साल हो गए हैं घर में वाइन बना के पीते हुए। दोस्तों यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया है और कंटेनर को मैंने स्टेरिलाइज कर लिया है। किस तरीके से करना है उसके लिए आप कुछ मेरी पुरानी वीडियो देख सकते हैं।
यहाँ पे मैंने कंटेनर को रख लिया है एक Weight machine पे और मशीन को ऑन करने के बाद उसमें जीरो आ गई है। कंटेनर के अंदर मुझे ऐड करनी है 800 ग्राम खांड। मैं Desi Khand का ही इस्तेमाल करूंगा। अगर आपके पास Desi Khand नहीं है तो आप गुड़, शहद, मिश्री या ब्राउन शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, ये सब नहीं है तो फिर कोई ऑप्शन नहीं बच जाता, फिर आप चीनी का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप चीनी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको साढ़े सात सौ ग्राम चीनी ही लेनी है, उससे ज़्यादा चीनी का इस्तेमाल नहीं करना है। साढ़े सात सौ ग्राम चीनी के इस्तेमाल से या फिर 800 ग्राम Desi Khand के इस्तेमाल से हमें हमारी वाइन के अंदर तकरीबन साढ़े बारह तेरह परसेंट के आसपास अल्कोहल परसेंट हमें मिल जाएगी, जो कि काफ़ी है। इससे अधिक स्ट्रॉन्ग हमें बनाने की ज़रूरत नहीं है वाइन को। 800 ग्राम Desi Khand मैंने कंटेनर के अंदर ले ली है। अब जो पानी हमने उबाला था, जिसके अंदर चॉकलेट को मिक्स किया था, उस पानी को भी कंटेनर के अंदर ऐड कर देंगे। थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे ताकि कंटेनर चटके ना। एकदम से गर्म पानी डालने से कई बार तड़क जाता है कंटेनर। तो कंटेनर के अंदर पहले थोड़ा पानी ऐड करना है, फिर कुछ सेकंड वेट करने के बाद थोड़ा और कर देना है और बाकी फिर उसके बाद पूरा पानी कंटेनर के अंदर ऐड कर देना है। यहाँ पे मैंने दो मौसमी का जूस लिया है। मौसमी के जूस को भी मैं कंटेनर के अंदर मिक्स कर दूंगा। मौसमी के जूस के अंदर सिट्रिक एसिड होती है, ये वाइन मस्ट का पीएच लेवल ठीक रखेगी, इससे फर्मेंटेशन में हमें मदद मिलेगी और अनचाही ईस्ट इसके अंदर पैदा नहीं होगी, जो कि वाइन के टेस्ट को खराब कर देती है। कंटेनर के अंदर जगह बाकी थी तो थोड़ा पानी मैंने और उबाल लिया है, इसको भी मैं कंटेनर के अंदर ऐड कर दूंगा और कंटेनर को तकरीबन पूरा ही भर लूंगा। इसके अंदर फ्रूट नहीं है तो इसे खाली रखने की जरूरत नहीं है, ऊपर तक इसे भर लेना है। कंटेनर को मैंने ऊपर तक भर लिया है। अब इसके ऊपर Cling film लगा देंगे, जिसे किचन wrap sheet भी बोलते हैं, और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ढाई तीन घंटे के बाद इसका टेम्परेचर तकरीबन 40 डिग्री के आसपास आ जाएगा। उसके बाद हम इसके अंदर ईस्ट ऐड करेंगे। कंटेनर को रखे हुए तीन घंटे से अधिक समय हो गया है और इस वाइन मस्ट का टेम्परेचर 40 डिग्री आ गया है। अब इसके अंदर हम ईस्ट ऐड कर देंगे। दोस्तों, Weight machine और ये Commercial thermometer खरीदने के बाद काफ़ी सहूलियत हो गई है। अगर आप भी मेरी तरह वाइन बनाते रहते हैं तो आप इन्हें खरीद सकते हैं, ज़्यादा महंगा आइटम नहीं है ये। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ईस्ट को भी कंटेनर के अंदर ऐड कर दिया है। अब दोबारा से इसके ऊपर Cling film लगा देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। 27 डिग्री टेम्परेचर आ जाएगा तो इसके अंदर pectic enzyme डालेंगे। अगर आपके पास pectic enzyme नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप इसके अंदर पपीते का आधा छिलका डाल सकते हैं या आधे पपीते का छिलका निकाल लीजिए। सिर्फ छिलका निकालना है, पपीता नहीं। छिलका छिलका आप ले लीजिए, उसे थोड़े गुनगुने पानी में धोइए और उसको वाइन के अंदर डाल दीजिए। पपीते के छिलके के अंदर pectic enzyme होता है। Pectic enzyme फ्रूट के अंदर से जूस एक्सट्रैक्ट करने का काम करता है, लेकिन हमारी वाइन के अंदर फ्रूट नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। वो एक फाइनिंग एजेंट का भी काम करता है, इससे हमारी वाइन क्लीन जल्दी होती है।
डेढ़ घंटे के बाद आप देख सकते हैं वाइन मस्ट का टेम्परेचर 27.1 डिग्री आ गया है। अब इस वाइन मस्ट के अंदर pectic enzyme हम ऐड कर देंगे और इसे फिर फर्मेंटेशन होने के लिए रख देंगे। दोस्तों, अगर आपके पास ये थर्मामीटर नहीं है तो आप पहले वाइन मस्ट को अच्छे से ठंडा होने दीजिए, उसके बाद ही इसके अंदर ईस्ट डालिए और pectic enzyme या फिर पपीते का छिलका डालिए, उससे भी काम बन जाएगा, कोई दिक्कत आएगी नहीं। दोस्तों, जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं, मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि आसान तरीके से वाइन मैं आपको बना के दिखाऊं और पूरी इंफॉर्मेशन भी आपको दूं। अगर आपको लगता है कि मैं अच्छी वीडियो डाल रहा हूं और पूरी इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूं तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, इससे मेरा मनोबल बढ़ता है। साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। फिर से कंटेनर के ऊपर मैंने Cling film लगा दिया है और साथ में ही ऊपर से रबर बैंड भी लगा दिया है। वाइन मस्ट में जो भी चीज़ हमें डालनी थी हम सब कुछ ऐड कर चुके। अब बस इसका फर्मेंटेशन इसमें शुरू होने का इंतजार है। कंटेनर पे Cling film मैंने लगा दी है, अब इसे साइड में रख देता हूं। दो ढाई घंटे के बाद इसे चेक करेंगे। वाइन मस्ट को रखे हुए एक घंटे से ज़्यादा हो गया है, फर्मेंटेशन इसके अंदर चालू हो गई। आप देख सकते हैं Cling film ऊपर की तरफ फूल गई है, इसका मतलब फर्मेंटेशन चालू है और अंदर वाइन के अंदर बबल्स भी बन रहे हैं और एक हलचल भी चालू आप देख सकते हैं। तो फर्मेंटेशन इसमें चालू है। दोस्तों, अब इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करना, बस हमें डेली इसको एक बार कंटेनर को खोलना है और इसे मिक्स करना है और हमें मिक्स शुरू के सात या आठ दिन करना है, उसके बाद हमें इसे मिक्स नहीं करना है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं इस वीडियो को कंप्लीट एक ही भाग में बनाना चाहता था, लेकिन दोस्तों मौसम ठंडा है, आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा ठंडा हो जाएगा और वाइन को फर्मेंटेशन होने में टाइम लग जाएगा। आप भी मेरे साथ इसे शुरू कर लीजिए ताकि ठंड आने से पहले आपकी वाइन भी तैयार हो जाए। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं इसके अगले भाग में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।